हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो एप्लीकेशन है बहुत amazing है। आज की ऐप की लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से जाके आप इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। कैसे यूज़ करना है मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों ये ऐप काफ़ी अच्छी लगी मुझे एप्लीकेशन। पहले मैंने यूज़ किया तो मुझे ये एप्लीकेशन ज़्यादा अच्छी नहीं लगी, लेकिन मैंने जब इसके एडवांटेज देखे, जब इसकी मेरिट देखी तो मुझे बहुत अच्छी लगी ये एप्लीकेशन। क्यों अच्छी लगी ये मैं आपको बताऊंगा। इसके लिए आपको वीडियो को देखना होगा एंड तक। ओके दोस्तों, वीडियो को स्किप नहीं करना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, ये एप्लीकेशन वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, वहाँ से जाके इंस्टॉल कर लीजिएगा। और इस तरीके से आपको ये इंटरफेस देखने को तब मिलेगा अगर आप इसे परमिशन दे देंगे। परमिशन देने के बाद क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे ये आपके एक डायलर की तरह काम करेगा। आपके मोबाइल का डायलर होता है, इस तरीके से ये काम करेगा। यहाँ पे आपको किसी को कॉल करना है तो आप यहाँ से कॉल कर सकते हैं। कोई भी रैंडम नंबर चूज़ कीजिएगा इस तरीके से, और जो आपके मोबाइल में इन केस अगर सेव होगा तो वो यहाँ पे शो हो जाएगा। जैसे कि चलिए मैं एक नंबर डायल करता हूँ, nine five four eight six seven, इस तरीके से। ओके दोस्तों, अब मैं इसे हाइड करता हूँ। एक नंबर इस तरीके से मिलता हुआ है जिसका नाम है जय माता दी, जो कि मेरी मम्मी का नंबर है। ओके दोस्तों, और इसके अलावा एक और नंबर है जो इससे मिलता जुलता है। ओके दोस्तों, तो ये यहाँ पे मैं इसे कॉल कर सकता हूँ, इसको सेलेक्ट करके और मैं कॉल कर सकता हूँ। ओके दोस्तों, तो इस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे इसे आप फेवरेट में ऐड करना चाहते हैं तो फेवरेट में भी ऐड कर सकते हैं, रिसेंट में ऐड करना चाहते हैं रिसेंट में भी ऐड कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट में इस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, कॉन्टैक्ट नंबर आपके जितने भी हैं वो यहाँ पे आपको शो हो जाएंगे। कीपैड आपको इस तरीके से शो होगा। अब दोस्तों मान बात करते हैं इसके मेन फीचर की। आपको क्या करना है, सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आप अपने इस डायलर को बहुत ही इफ़ेक्टिव, बहुत ही लुकिंग, जैसे कि एक अच्छा सा लुक दे सकते हैं। कैसे दोस्तों, आपको यहाँ पे जनरल सेटिंग में जाना है और यहाँ पे जाके इन सब सेटिंग्स को ऑन कर देना है। Slide to answer, slide to answer आपने देखा होगा जो कि आईफोन में सेटिंग होती है, स्लाइड करने पर ही आंसर देंगे। ओके दोस्तों, कॉल बैक स्क्रीन आपको चाहिए तो कॉल बैक स्क्रीन भी आपको इनेबल करनी है। वॉलपेपर अगर आपको चेंज करना है तो यहाँ पे बहुत सारे वॉलपेपर मिल जाते हैं, जैसे कि ये, ये जब भी आपको कॉल आएगी ये सारे वॉलपेपर आपको शो हो जाएंगे। ये आपको डाउनलोड करके आपको एक बार सेव करने हैं। कुछ प्रो वर्जन है, जैसे कि इस पर देख सकते हैं एक क्राउन लगा हुआ है, यानी कि यहाँ पे एक, एक क्राउन है, क्राउन यानी कि ताज, तो यानी कि ये प्रो वर्जन है, इसे आप डाउनलोड नहीं करते कर सकते इस वाले को। ओके दोस्तों, इसके लिए आपको प्रीमियम वर्जन खरीदना पड़ेगा। लेकिन बहुत सारी चीज़ें फ्री हैं, जैसे कि ये वाली फ्री है। ओके दोस्तों, ये वाला वॉलपेपर फ्री है तो आप इसे इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं वॉलपेपर में। ओके दोस्तों, अब जैसे ही आपके पास कॉल आएगी आपको ये वॉलपेपर शो होगा। ओके दोस्तों, जो कि काफ़ी कूल लगेगा। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपकी गैलरी से इमेजेस शो हो तो गैलरी से आप इमेज शो कर सकते हैं। ओके दोस्तों, और दोस्तों यहाँ पे और भी बहुत सारी सेटिंग है, जैसे कि call blocker. Call blocker list empty है, अगर आप कॉल ब्लॉक किसी की करेंगे तो वो यहाँ पे शो होगी। ओके दोस्तों, जनरली ऐसा होता नहीं है। Change ringtone, change ringtone functionality दोस्तों आप चाहें तो इन रिंगटोन को यहाँ से यूज़ कर सकते हैं अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो। ओके दोस्तों, इसके अलावा क्विक रिस्पॉन्स, क्विक रिस्पॉन्स क्या है कि आपको कौन-कौन सी चीज़ें प्रोवाइड करानी है जब भी आपकी कोई कॉल आए। Can't talk right now, I will call you later, I am on my way, can't talk right now, call me later. Okay दोस्तों, इस तरीके से। देन दोस्तों एक है कॉल अनाउंसर, ये बहुत अच्छी इसका फीचर है, यानी कि जब भी आपको कॉल आए तो वो अनाउंस कर दे। ओके दोस्तों, कॉलर का नेम बताए, अननोन नंबर बताए, announce in vibrate mode, vibrate mode पे हो तब अनाउंस करे, साइलेंट मोड पे हो तब अनाउंस करे। तो ये सारी चीज़ें आप खुद इन्हें यूज़ कर सकते हैं। इसको आप एक तरीके से यूज़ करके देखिएगा और इसे थोड़ा एक्सप्लोर कीजिएगा। ओके दोस्तों, लैंग्वेजेस भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो यूज़ कीजिएगा, ये फीचर काफ़ी अच्छा है। डार्क मोड, डार्क मोड चाहिए या लाइट मोड चाहिए, ये यहाँ से आप खुद सेलेक्ट कर सकते हैं इस तरीके से। अगर डार्क मोड चाहिए तो सेव कीजिएगा, ये इस तरीके से डार्क हो जाएगा। ओके दोस्तों, तो काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है, यूज़ कीजिएगा, बिल्कुल भी यूज़ करना ना भूलें इस एप्लीकेशन को, बहुत अच्छी एप्लीकेशन है। एक और फ़ायदा है इस एप्लीकेशन का दोस्तों, अगर आप इस एप्लीकेशन को परमिशन दे देंगे तो क्या होगा दोस्तों, आपके मोबाइल का जो ये इस तरीके से लॉक है आप इसे यूज़ नहीं कर पाएंगे। ओके दोस्तों, यहाँ पे आप जैसे कि मेरे कॉन्टैक्ट नंबर शो हो रहे हैं, मैं अगर किसी पे भी क्लिक करूँगा इस तरीके से, ओके दोस्तों, और मैं कॉल पे क्लिक करूँगा, कॉल पे क्लिक करता रहूँगा, कॉल नहीं होगी क्योंकि इसकी परमिशन हाइड हो चुकी है, इसकी परमिशन चालू हो चुकी है। तो कॉल सिर्फ यहीं से जाएगी और कॉल भी उठा पाएंगे आपको इस तरीके से, इसी का ही यूआई आएगी तभी आप कॉल उठा पाएंगे। ओके दोस्तों, तो काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है, यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो काफ़ी अच्छी ऐप है ये। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, ये ऐप आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।